हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं क्लास टेंथ की maths से एक्सरसाइज 4.3 का एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकंड पार्ट है। तो इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए। साथ ही साथ अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है हमारे पास one upon x plus four minus one upon x minus seven is equal to eleven upon thirty where x is not equal to minus four and seven, यानी कि यहाँ पर x की वैल्यू माइनस फोर सेवन नहीं होनी चाहिए। तो इसको सॉल्व करेंगे, one upon x plus four minus one upon x minus seven is equal to eleven upon thirty. ठीक, सबसे पहले इनको सॉल्व करेंगे तो देखो ऐसे होता था ना हमारे पास one upon a minus one upon b, तो ऐसे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कराते थे। तो यहाँ भी हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा one into x minus seven minus one into x plus four upon ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा x plus four into x minus seven. अब देखो वन जब नंबर में मल्टीप्लाई करोगे तो कोई चेंज होगा नहीं क्योंकि क्वांटिटी सेम रहेगी, तो इसे मैं हटा देता हूँ, इसे लिखने की जरूरत नहीं है, और इसे भी हटा देता हूँ। अब बच गया हमारे पास x minus seven x plus four. इसको जब ओपन करेंगे इधर हो जाएगा इलेवन अपान थर्टी। ठीक, अब इसको जब ओपन करेंगे तब क्या होगा वो देखो, x minus सेवन और ये देखो माइनस साइन अंदर जाएगा तो minus x minus four, minus और प्लस मल्टीप्लाई होंगे माइनस आ जाएगा। इनका मल्टीप्लीकेशन देखो x into x x square minus seven x plus four x minus plus minus seven four जा ट्वेंटी एट। इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं। देखो साइन माइनस का है तो माइनस आएगा, सेवन माइनस फोर करेंगे तो माइनस थ्री एक्स आ जाएगा, वो मैं इसकी जगह पे राइट कर देता हूँ। तो अब यहाँ पर क्या आ गया, minus three x minus twenty eight is equal to eleven upon thirty. ठीक, अब देखो x से x कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस सेवन माइनस फोर कितना बन जाएगा माइनस इलेवन। तो यहाँ पर देखो हो जाएगा minus eleven upon x square minus three x minus twenty eight is equal to eleven upon thirty. अब देखो यहाँ पर और राइट कर देंगे। अब देखो ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा माइनस इलेवन, ये इधर आएगा इंटू थर्टी और ये हो जाएगा इलेवन इंटू, ये पूरा ब्रैकेट में आ जाएगा x square minus three x minus twenty eight. अब ध्यान देना ये इलेवन और ये इलेवन सेम सेम है, कट जाएगा, तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, इधर लेके आओगे तो ये डायरेक्ट कट जाएगा। तो देखो ये कट गया, यहाँ पे माइनस साइन रिमेन रहेगा ऐसे माइनस वन, ठीक है, क्या रिमेन रहेगा माइनस वन। तो फिर क्या हो जाएगा आगे, आगे ये हो जाएगा minus thirty is equal to x square minus three x minus twenty eight. Clear बात है? अब देखो इसको Quadratic फॉर्म में बनाना है, तो Quadratic फॉर्म में बनाने के लिए सबको एक तरफ ले जाएंगे। तो देखो ये हो जाएगा x square minus three x minus twenty eight, ये माइनस थर्टी जो है उधर जाएगा तो प्लस थर्टी बन जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा plus thirty is equal to zero. अब यहाँ पर देखो प्लस थर्टी में ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, x square minus three x plus two is equal to zero. तो ये हमारे पास Quadratic इक्वेशन आ गई, क्या बन गई, x square minus three x plus two. अब यहाँ पर टू को जो फैक्टराइज करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे टू वन या टू, क्या लिखेंगे, टू का जो फैक्टर बनेगा वो बनेगा टू वन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू आएगा और टू प्लस वन करेंगे तो थ्री आ जाएगा। तो ये टू और वन फैक्टर लेंगे, यहाँ पे रख देंगे x square minus two plus one into x plus two is equal to zero. तो आगे इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा x square minus two x minus x, देखो यहाँ पर आता है ना वन इंटू एक्स, तो बात वही होगी, एक्स आएगा तो वन इंटू एक्स नहीं लिखते, एक्स लिखते हैं, plus two is equal to zero. अब यहाँ से एक्स को कॉमन कर लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस टू, यहाँ से देखो जब भी थर्ड टर्म में माइनस साइन हो तो माइनस कॉमन कर लीजिए, एक्स और टू है, एक्स टू है, कुछ कॉमन नहीं लेना है तो वन कॉमन होगा, जब भी आपको कुछ कॉमन नहीं लेना है तो वन कॉमन होगा। तो यहाँ पर देखो एक्स के साथ माइनस साइन है निकल जाएगा, प्लस हो जाएगा, टू के साथ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, is equal to zero. X minus two, x minus two same same है, कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर बचेगा एक्स और यहाँ पर बचेगा minus one is equal to zero. यहाँ सभी जगह और लगा देंगे, यहाँ भी और लगा देंगे। अब ध्यान से देखना, जब इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है तो ये सभी जीरो के इक्वल होंगे, means x minus two is equal to zero, x is equal to two. इसी प्रकार से x minus one is equal to zero तो x is equal to one. Thus the roots of x are two and one. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।